आज की ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि वेस्ट चीज़ों को हम कैसे इस्तेमाल करके अपना काम आसान कर सकते हैं और बहुत सारा खर्चा भी बचा सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और देखिए, पहली टिप्स हमारी होगी इस तरह की जो फटी हुई थैलियाँ होती है उसी को लेके। और हम क्या करते हैं कि जो नई थैली होती है, सही थैली, उसको हम रख लेते हैं और जो फटी हुई थैली है उसको हम बाहर फेंक देते हैं। तो मैं क्या करती हूँ, देखिए जो फटी हुई थैली होती है उसको भी मैं जमा कर लेती हूँ, क्योंकि हम इसका किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। देखिए, तो आपके पास भी अगर इस तरह की जो थैली है आप रख लीजिएगा, क्योंकि मैं इसका देखिए जो हमारे पेड़ होते हैं यूज़ करने के बाद हम उसको ऐसे ही फेंक देते हैं, इससे क्या है बहुत गंदा लगता है। अगर आपके पास इस तरह की कोई ब्लैक थैली है या फिर कोई भी कलरफुल थैली है जिसमें ये पेड़ दिखता ना हो, आप क्या कीजिएगा, अगर आपके पास फटी हुई है तो आप रख लीजिएगा और इस तरह से लपेट के और इसको कहीं पर भी बाड़ी वाड़ी में फेंक सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही यूज़फुल है। इस तरह से भी देखिए आप वेस्ट चीज़ों को यूज़ कर सकते हो, है ना, बहुत ही यूज़फुल तरीका। और अगले टिप्स हमारे देखिए, जूते के जो डब्बे होते हैं खाली होने पर हम फेंक देते हैं, लेकिन मैं क्या करती हूँ, देखिए जो भी जूते के जो सामान होते हैं, जैसे पॉलिश की डब्बियाँ हो गई या ब्रश, जो भी इसके सामान होते हैं वो मैं इसमें रख लेती हूँ, क्योंकि हम क्या करते हैं बाज़ार से लेके आते हैं इस सामान को रखने के लिए। अगर हम इस तरह से बॉक्स का भी यूज़ कर सकते हैं, देखिए तो है ना, ये बहुत ही यूज़फुल तरीका, इस तरह से आप भी कर सकते हो। तो आई होप आपके लिए टिप्स हेल्पफुल रही होगी। और अगली टिप्स हमारी देखिए, इस तरह के जो जार होते हैं, मैं क्या करती हूँ जार में देखिए खाली होने पर इस तरह के जो पाउच होते हैं वो मैं इस तरह के कांच के जार में रखती हूँ, क्योंकि हमें ये अच्छे से साफ से दिखता है कि इसमें क्या रखा हुआ है क्या नहीं। तो हम क्या करते हैं कि अगर कोई अलग डब्बे में रखते हैं जो हमें दिखता ना हो, तो हम क्या करते हैं रख देते हैं और फिर हमें पता ही नहीं होता है कि हमारे पास कौन से पाउच है या नहीं, वो ऐसे ही एक्सपायरी हो जाते हैं। तो देखिए आप इस तरह के जो जार होते हैं आप उसमें रख के और इसको कहीं किचन में सामने रख सकते हो। तो इस तरह से देखिए इसको यूज़ कर सकते हो। तो आई होप आपके लिए टिप्स हेल्पफुल रही होगी। और अगली टिप्स हमारी देखिए खाली बोतल को लेके होगी, और खाली बोतल का हम बहुत ही अलग-अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए एक तरीका मैं आपको बता देती हूँ, बहुत ही पसंद आएगा आपको। तो देखिए आपको इस साइड में काट लेना है और देखिए मैंने ये कट कर लिया है पीछे से, और पीछे से कट करने के बाद दो होल बनाने हैं हमें, आमने सामने दो होल। तो मैं चाकू को गर्म करके इसमें होल बना लेती हूँ। देखिए आप चाहे तो प्लास, कील किसी से भी बना सकते हो। तो देखिए इस तरह से हम चाकू से बनाएंगे तो आप गोल गोल करके फिर आपको इस तरह से बनाना है, नहीं तो ये एक जगह पे ही कट लग जाएगा। और देखिए दोनों साइड में हमने ये छेद बना लिए हैं और छेद में से हम ये डोरी बांध लेंगे। देखिए तो फ्रेंड्स आप सोच रहे होंगे कि, कि ये क्या करने वाली है, क्योंकि हम बहुत ही अच्छा आपको एक आइडिया देंगे। तो हमें देखिए इस तरह से दोनों साइड में ये बांध लेना है डोरी को। और देखिए इस तरह से डोरी बांधने के बाद ये हमारा एक हैंगर पोट बन के तैयार हुआ है। और इसको हम देखिए किस तरह से यूज़ करेंगे। हम क्या करेंगे, इसको सिंक के ऊपर कहीं इसको हैंग कर देंगे, ताकि हम क्या है बेलन धोते हैं तो उसको इसके अंदर डाल के रख देंगे। अगर हम किस ऐसे ही रखते हैं तो एक तो हमारे बेलन पे कीड़े और मक्खियाँ लग जाती है और अच्छे से सूखता भी नहीं है। तो अगर आप देखिए इस तरह की पोट बना के रख लीजिएगा और इसके अंदर आप जब भी बेलन को धोए तो इसके अंदर आप रखोगे तो इसका जो भी ये पानी होगा वो देखिए इस तरह से निकल जाएगा। देखिए आप देख सकते हो, बहुत ही अच्छा तरीका है फ्रेंड्स, ये बहुत ही यूज़फुल होगा आपके लिए। और अब हमारे इस बेलन पे बिल्कुल भी चींटियाँ या फिर मक्खियाँ कुछ भी नहीं लगेंगे। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका, इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अगले टिप्स को देख लेते हैं और अगले टिप्स भी हमारी बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए इस तरह के जो छोटे डब्बे होते हैं, हम क्या करते हैं उसको ऐसे ही रख देते हैं। और देखिए मैंने ये जो बत्तियाँ होती है वो मैं इसके अंदर डाल के रख देती हूँ, ताकि ना तो हमारी बत्तियाँ इधर उधर बिखरे और ये अच्छे से एक जगह पे सेफ रहे। जब भी हमें बत्ती लेना हो हम इस तरह से देखिए ले सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। और फिर हम इसको लेने के बाद इस तरह से बंद करके रख देंगे। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। तो चलिए अगले टिप्स को देख लेते हैं। और अगले टिप्स हमारी देखिए मिक्सी के जार को लेके होगी। और क्या होता है कि ज़्यादा दिनों के बाद ये मिक्सी का जो ये रबर होता है ढक्कन का, वो ख़राब हो जाता है। फिर जब भी हम कुछ ग्राइंडर करना हो तो इसका जूस होता है या फिर कुछ भी अगर होता है तो वो निकलता रहता है। तो इसके लिए देखिए मैं आपको एक टिप्स देना चाहूँगी। आपको क्या करना है, एक रबड़ ले लेना है और देखिए रबर को इस तरह से लगा देना है। और लगाने के बाद अब हम इसको यूज़ करेंगे तो ये बिल्कुल भी इसका जूस या फिर कुछ भी ग्राइंडर करेंगे तो ये बाहर नहीं आएगा। तो इस तरह से देखिए हम घर पे ही एक जुगाड़ आइडिया बना सकते हैं। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। तो आई होप आपके लिए ये टिप्स हेल्पफुल रही होगी। तो चलिए अगले टिप्स को देख लेते हैं और अगले टिप्स भी हमारी बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए इस तरह की जो नमकीन की पैकेट होती है खाली, तो हम क्या करते हैं खाली होने पर फेंक देते हैं, लेकिन मैं इसको नहीं फेंकने वाली, मैं एक बहुत ही अच्छा तरीका बताने वाली हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए आप देख सकते हो इसमें जिप लगी हुई होती है और हम इसको ऐसे ही नहीं फेंकेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसको खाली होने पर अच्छे से इसको धो लेंगे। धोने के बाद इसको सुखा लेंगे और सुखाने के बाद देखिए हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे।
और इतना हमें फोल्ड करना है देखिए, और फिर हम इसको कट कर लेंगे। तो जैसे आप देख रहे हो सेम आपको वैसे ही करना है। ऊपर की साइड में आपको देखिए इतना ही मोड़ना है इसको, फिर हम कट कर लेंगे। और कट करने के बाद देखिए आप क्या करोगे, आपको लेना है एक ग्लू गन और ग्लू गन से हम इसको नीचे से पेस्ट कर देंगे इसको देखिए इस तरह से। और देखिए इस तरह से पेस्ट करने के बाद ये हमारा एक पाउच बन के रेडी हुआ है देखिए। तो इसका हम देखिए किस तरह से यूज़ करेंगे। क्या होता है कि बच्चे अगर स्कूल जाते हैं उस टाइम अगर ड्राइंग ना मिले या फिर उनके पास कोई पाउच ना हो डालने के लिए पेन पेंसिल, तो आप इस तरह से देखिए घर पे ही बना के उनको दे सकते हो। तो देखिए इमरजेंसी के लिए हम अपने बच्चों को इस तरह का पाउच बना के दे सकते हैं और बहुत ही पसंद आएगा बच्चों को। आप एक बार ज़रूर से ट्राई करके ये बनाइएगा। तो अगर आपको ये वाला तरीका पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। तो देखिए देखने में भी बहुत ही सुंदर लगता है। तो फ्रेंड्स इस तरह के वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें जिससे जो भी वीडियो डाले वो आपकी नोटिफिकेशन में आए और सबसे पहले आप वीडियो को देख सके। तो फ्रेंड्स मैं अपने वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ। Bye bye, take care, thank you for watching my video.